नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। में आपके साथ अंकिता। भारत में शादी को एक पवित्र बंधन माना जाता है। इससे दो लोग जुड़ते हैं और आगे के जीवन में एक दूसरे का साथ निभाते हुए आगे बढ़ने की कस्में खाते हैं। हालांकि कई बार ऐसे निभाना मुश्किल हो जाता है और पति पत्नी को अलग होना पड़ता है। हार्दिक पांड्या और नताशा के रिश्ते में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। हार्दिक पांड्या और नताशा का तलाक हो गया है। हार्दिक ने सोशल मीडिया पर इस चौंकाने वाली खबर का ऐलान किया। हार्दिक ने फैंस को जानकारी दी कि वो 4 साल की शादी का अंत कर रहे हैं। हार्दिक और नताशा ने मिलकर ये फैसला लिया है कि उन्हें अब अलग हो जाना चाहिए। हार्दिक ने बताया कि उन दोनों ने इस रिश्ते को बचाने की पूरी कोशिश की, लेकिन अंत में दोनों ने एक दूसरे के भले के लिए ये फैसला लिया है। हार्दिक ने बताया कि तलाक का फैसला बेहद ही मुश्किल था, क्योंकि उन्होंने साथ में खुशियां बांटी, अच्छे और बुरे वक्त में एक दूसरे का साथ दिया, वो एक परिवार की तरह रहे। आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या ने शादी के पवित्र बंधन के लिए 3 तरीका अपनाया था। इतना ही नहीं, इसके लिए उन्होंने करोड़ों रुपए खर्च भी किए। इसके बावजूद दोनों की शादी 4 साल तक ही टिक सकी। लेकिन क्या आपको पता है कि दोनों कैसे प्यार में पड़े? अलग-अलग मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो हार्दिक और नताशा एक कॉमन फ्रेंड के जरिए साल 2018 में मुंबई के एक नाइट क्लब में मिले थे। हार्दिक पहले नजर में ही नताशा पर फिदा हो गए थे। बाद में दोनों ने एक दूसरे को डेट करना शुरू किया। 2 साल की डेटिंग के बाद दोनों ने साल 2020 में शादी के पवित्र बंधन में बंधने का फैसला किया, लेकिन ये केवल 4 साल तक ही चल सका। दोनों मई साल 2020 में कोरोना के वक्त लॉकडाउन के दौरान जल्दबाजी में कोर्ट मैरिज कर ली थी और इसका ऐलान कर दिया था। इसके 3 महीने बाद जुलाई में अगस्त्या का जन्म हुआ। कोर्ट मैरिज से हार्दिक पांड्या शादी के बंधन में बंध तो गए थे, लेकिन उनका शौक अभी भी पूरा नहीं हुआ था। उन्होंने अपने प्रेम को पूरा करने के लिए 14 फरवरी यानी कि वैलेंटाइंस डे का इंतजार किया और इस दिन ही दोनों दोबारा हिंदू और ईसाई धर्म के रीति रिवाज से शादी की। आपको बता दें कि पांड्या हिंदू धर्म के हैं, जबकि, अ, सर्बिया के रहने वाले नताशा ईसाई हैं। साल 2020 में कोर्ट मैरिज करने के बाद हार्दिक ने दोबारा साल 2023 में शादी की थी। हार्दिक ने इस बार, अ, रेफल्स उदयपुर वेन्यू पर डेस्टिनेशन वेडिंग की। इस दौरान उन्होंने करोड़ों रुपए खर्च भी कर दिए। जूता चुराई की रस्म को उनकी भाभी पंखुड़ी शर्मा ने पूरा किया। इसके लिए उन्होंने 1 लाख रुपए मांगे, लेकिन हार्दिक ने उन्हें 5 लाख रुपए दे दिया। इतना ही नहीं, उन्होंने इस शादी के दौरान वेन्यू से लेकर डिजाइन, वेडिंग प्लानर, आउटफिट जैसे हर चीज पर जमकर पैसे उड़ाए। अब देख रिपोर्ट्स की माने तो उनके वेन्यू की कीमत जो है वो 2 से 3 करोड़ रुपए थी। पांड्या ने अपने संगीत के लिए बॉलीवुड के मशहूर डिजाइनर मनीष मल्होत्रा को हायर किया था। आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या ने 4 साल के बाद नताशा से अलग होने का फैसला किया है। कुछ दिन पहले ही नताशा भी बेटे अगस्त्या के साथ मुंबई एयरपोर्ट पर नजर आई थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो वो देश छोड़कर अपने परिवार के पास लौट गई हैं। हालांकि अब तक तलाक के बाद पांड्या अपनी प्रॉपर्टी का कुछ हिस्सा उन्हें देना पड़ सकता है। इसी से जुड़ा उनका एक पुराना वीडियो भी इस वक्त काफी ज्यादा चर्चा में है, जिसमें वो अपनी प्रॉपर्टी मां और परिवार को लेकर बात कर रहे हैं। इसमें पांड्या खुलासा करते हैं कि उनकी मां उन पर विश्वास नहीं करती, इसीलिए जिद करके उनके अकाउंट पर अपना नाम जोड़ रखा है। पांड्या इसके आगे कहते हैं कि वो भी गाड़ी से लेकर घर तक सब मां के नाम पर खरीदते हैं ताकि भविष्य में किसी को 50% का हिस्सा नहीं देना पड़े। आपको बता दें कि पांड्या यहां पर तलाक की ओर इशारा कर रहे थे। देखिए, ये बात जो है वो शादी से पहले की है, जहां पर वो एक इंटरव्यू के दौरान ये सारी बात करते हुए नजर आए। हालांकि पांड्या अपनी पत्नी को कितने पैसे देंगे इसका फैसला कोर्ट के जरिए होगा। वहीं बेटा अगस्या अपनी मां नताशा के साथ चला गया है, ऐसे में माना जा रहा है कि वो उन्हीं के साथ रहेगा। तो देखिए, यहां से हार्दिक और नताशा की जो लव स्टोरी है वो खत्म हो चुकी है और यहीं से दोनों की राहें जो है वो जुदा हो चुकी हैं। दोनों ने साल 2020 में शादी की थी और 2023 में हिंदू रीति रिवाज से शादी की थी, ईसाई रीति रिवाज से शादी की थी और ये शादी जो है वो 4 साल तक ही टिपाई। तो देखिए, इस वीडियो को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके फटाफट से बताएं। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। इसके अलावा अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर ले ताकि भी खबर मिस ना होने पाए।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।